मेरा खुशामतीद आप सब कुभूर बेरे स्टेज पर महमान बैठें इससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि अमोमन दुनिया में ऐसा होता है कि पेरिंट्स जो है वो अपने बच्चों को माबाप जो है अपने बच्चों को दुनिया के आगे पेश करते हैं इंट्रिड्यूस करवाते हैं जी एरेफ ने मुझे ये मौका दिया है ठीक है अनोखा मौका कि जहां मैं अपने फादर अपने बापा सादिक नूर को आपके सामने पेश कर रहा हूँ उनकी उर्दू शायरी की किताब नद्दी का घर के साथ नद्दी का घर हाली में पबिश होने वारी एक ऐसी किताब है जिसमें कई नजबें और घजलें डांग जो गुजरात का एक जिला है डांग उसके बैकड्रॉप में है उर्दू में डांग ये ऐसा पहला मौका हुआ है कि उर्दू में डांग रेप्रेजेंट वाओ किसी किताब में आकाशवाणी से रेटाइट होने के बाद साध्यक नूर जो है ब्रोडकास्ट ट्रेनर है टीचर है और हाल ही में भारत सरकार गवर्मेंट और इंडिया ने उने बेस्ट दूसरी बार बेस्ट ट्रेनर अवर्ड से नमाज आए शाहिरी वो उपने कॉलेज के टाइम से करते आ रहे है लेकिन वो किताब के रूप में शाहिद अभी हमारे आगे कुछ दिरों पेले आई तो आज जंगलों ने खोली ने जो ही है जो ही है जंगलों ने किताब हो आएक बहुम मुटी बाच भाउज मन वगर जारे जारे आख मी ची ने आपड़े अपने आपड़ा इनके पुझा यह नहीं पोँचाई नहीं आपड़ा प्रसुम थया करे आए एे समयना काला दी अंदर जो पेलो मान संदर नो भभीतर नो प्रवासी होई ने तो ये पोता ना रस्ते पोता ना मार के आगल निकली पड़ेश। ये कशी पोता नामा की बिंडे पली प्रह्मां डे हो तुझे वो खेल उतु यहू नहीं। निकली तुझे हो OH muchos सबसेХ वें अबिंडे वहारा मां बसätte का करें आप महां था कमे ऩुझे शेगोगें। अा नमोद आहू नामाजचमासा स्टै ऐक भीत्रा अज्यू आपनी तुझे नमाजचमासी वागा करका टैनिकली के वहार्णी हर्मासा टेली प्रेह। पड़ने तो यही ख्याल पुली गव्या थी के कि इनलू पांगलू इतलू सूरिय साथ है जोड़ा है लूज है इतलू जापड़ा स्वास साथ है जोड़ा है लूज है तो मने मजानी बात यह लागी के न एंपनी नमाज भीशे लखायरी नजमनी वाद करूँ अस्वाद करूँ पछी घजलते वाचे और आपने आगलत दूर चला कि बड़ो पर रिशे जो पहँआ कोई आपने मनमें पहात हो जाओक प्रु प्लाणिक पर नधी भीशे बोल गियाचे ननाधी। गैसे सनी ळिया भीशे नधी पला चाहिए लिवेशे जैने मार्ण भीशे पहाजेख़ पाचे उर हैवाजennial आपकर सब्सक्ता आभीशनी लुक्तार क ? मुलाइग गटाड़ जाता है तरिये पहुती जाएगे तो नमाज दूशेचे तो नमाज पहला सांपोड़िए प्लिस खादीब भी भी पास अवाजमाई नमाज तरण एक शेर तरण जी चार शेर ठीए कुछ नहीं है इस बशर की चंद वक्तों की नमाज कुछ नहीं है इस बशर की चंद वक्तों की नमाज आओ देखो जंगलों में इन दरखतों की नमाज कुछ नहीं है इस बशर की चंद वक्तों की नमाज आओ देखो जंगलों में इन दरखतों की नमाज अशेर है के मुद्दतों से सजदे में है या इलाही कर पुबूल नत मस्तक मुद्दतों से सजदे में है या इलाही कर पुबूल सिलसिला दर सिलसिला बुड़े पहाडों की नमाज सिलसिला दर सिलसिला बुड़े पहाडों की नमाज और मैं सीधा मक्ता पर आजाता हूँ कि एक नजर का उठके जुकना भी इबादत में शुमार एक नजर का उठके जुकना है इबादत में शुमार यों अदा होती है सादिक हम फकीरों की नमाज यों अदा होती है सादिक हम फकीरों की नमाज जो रुक्षों नी अंदर नमाज बढ़ पड़ पड़ ही रही छे ए जो नजर मली जाए तो पथी पलाठी वाली ने बैसवानी कोई जरूर नथी के पांच टाइम माटे उठक बैठक नीपन जरूर नथी अहीं थी आ वाद चालू थाई जा अना आनी मजहानी वाते है छे क् पर अना विशे नी जो बात करू तो आ नमाज यही डांगना जंगलों विशे लखाई एक रुक्षों माती सुझी अने यह लखाता लखाता एक अदुद गटना बने जे क्या आ नमाज गजल विशे अने अना लेक ने रम्जान महिना नी अंदर आपना क्या आपने नमाज नो अर्थ जानी है अने खरेखर आपने गरंथनी बाहर मिकली अने मस्जिद भी बाहर मिकली अने क्या जोई यह तरकी मूटी कटना बने इसमें यह हुआ था कि मैं थोड़ा सा एक और छोड़ा सा बेक्राउंड दूँ कि विनेश भाई जानते हैं यहा यहां पर महजूद हैं सबसे आगे आपके पास बैठे हुए एक बहुत बड़ा गुजरात का नौविलिस्ट यहां है सबसे पहले जो उनके लिए भाई के लिए दालिया दे जाएए यह यस और वो आकाश्वानी के डारेक्टर भी रहे हैं तो उन्हें पता है कि एक ऐसे जगा पर मुनाजमत करना कितना मुश्किल है खैर वहां से जब मेरे ट्रांसफर हुआ और आखरी बार जब मैं डाम को छोड़ रहा था और रात को आट बज़े जब वहां से बस नीचे उतर रही थी पहाड़ों पर से और चान्नी रात थी और उस चान्नी रात में दरखतो वहां के जो साए हैं वो जिस तरह से मुझे नज़र आए तो डाम छोड़ते वक्त जो आखरी मेरी वहां की जो आखरी कवीता हुई वो ये थी और मैं बस हिल रही थी पहाड़ों पर और मैं यह घजल लिख रहा था तो इस गजल की जो रचना है वो इस तरह से हुई और वो इनके पास पड़ी हुई थी इन्हों ने एक दिन गुजरात समाचार में उसे च्छापा और बहुत लोगों ने पढ़ा तो मैं किसी जगा बोलने गया तो मुझे पता चला कि वहाँ पर लोगों ने पहले से इनका जो लेक था गुजरात समाचार का उसकी जैरॉक्स पटवाती थी हाँ वहाँ वहाँ पर जो रमजार में यो हता है तक्रीर होती है हमारी और उसके अंदर सब्सक्राइब होते हैं हमारे जहां इक खंडवा वाला साहब और सब मौझूद उन लोग ने देखा कि इतने खुशुरत गजल पर इतना खुशुरत जो लिखा गया है तो इसमें जो मेरा जितना हाथ है उससे ज्यादा इस गजल में राजे श्यास विस्किन का भी हाथ है हव को अब आप फुशरे देख सहरें हमें हवैं एक वात कहईवींचे के जहना विश्याई अव कर शुषै अभी ये उनक स्लुक्ने वी याद वकुश्यू ने माता निमित्व ने शनु ओधने शेन नद्दी का घर सुधी एक स्मरण जेशे ने एमना आवाज मां एमनी पासे थी संबढ़ वाजे हूँ चेके नदी भी शे नी एक नजम के भी नी तयावे शे एने ये अपड़े खादिक भी ने ये जो किताब है इसके जो टाइटल पर मैंने पहाड और पहाडों में से लिकलती हुए नदी की कल्पना की लेकिन उक कल्पना नहीं की बल्कि उसको मैंने जिया है और छोटी सी घटना जो इसका बीच बनी वो हम शेयर कर रहे थे तो आपके साथ उसको शेयर करो कि मैं जब आहवा में रहता था तो मेरे बहुत सारे दोस्त मेरे बच्चों के दोस्त वहां मिलने आते थे वहां रहते थे मादव भई मादव रामनुच के जो स्टूडन्स आर्टीस्ट वहां आते थे तस्वीरे बनाते थे एक दिन मेरे फैमिली के साथ मेरी मा भी वहाँ आई और हम लोग पिक्निक पर गए पास की एक छोटी सी नद्दी दो और नद्दी में पारी नहीं था वहाँ बीच में उदर कर एक पत्थर पर हम और सारे बच्चे हमारे यासर वगरा छोटे थे और अन्जोई कर रहे थे मैंने देगा मेरी मा कहांगे नजर पड़ी तो धूप थी और एक छोटी सी जाड़ी के नीचे एक पत्थर पर मेरी मा नमास पड़ रही थी और पस मैं देखता रहे गया और यह ख्याल गुजरा कि आई नदी हम तेरे गर्ब में बैठे हुए हैं इस वक्त तेरी गोद में बैठे हुए है और तेरी गोद में मेरी मा बैठी हुई है यहाँ पर सच्दे कर रही है अल्ला को याद कर रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये गरीब मेरी माँ कहीं किसी गाओं में जन्मी और उसके बाद कहां महां राजस्तान के एक छोटे से शेहर में अपनी उलादों को पाला और उनको लेकर यहां आमदाबाद आई और आमदाबाद से रोजी के पीछे और उसका एग बेटा इतनी दूर जंगलों में आकर पड़ा है यहां इससे मिलने आई और उसके बाद इस नदी में आई या अलाद तूने इस औरत का सजदा इस पत्थर पर लिखा हुआ था और ये सजदा अदा करने यहां आई तो ऐ नदी तेरा रिन मुझ पर रहा मैं जिन्दगी भर इस नदी को याद करूँगा और इसका रिन का भी अदा करूँगा तो ये जो मेरी किताब है इसका नाम मैंने नदी का घर इसलिए रखा कि उस नदी का जो हर नदी हमारी संस्कृति में हमारी तेहजीब में मा है और मा बहती रहती है उसकी मुहबत बहती रहती है और अनंत काल से बह रही है दुनिया की तमाम सरजमिनों पर बह रही है के अंदर बहती है यह हम में हर इक में बह रही है और हमारे अंदर जो जंगल उगे हुए है उन हर्याले और सूखे जंगलों में से बुज़ती है यह मेरे जिन्दी की तर्था हाँ रशीद मेरे साथ ही इन्होंने नजमों को परखा है और उस पर कुछ लिखा भी है आगे बाद चलाएं लिए बहाँ रशीद हमने लीप्लेट में पढ़ा था कि डाम से मुतालिक सादिक मूल में जो नजमे लिखी है जो गजल लिखी है वो उनकी किताब नदी का घर में तो है ही लेकिन यहाँ पर जिये लेपने इस तरह से सोचा कि वो बाते जिन्होंने अगर यह किताब नहीं पड़ी उन तक पहुँचाई जाए तो ज्याद बहुत रूस ने कोशिश यह की जा रही है कि इन्होंने साधिकनों ने डांग के बारे में क्या लिखा तो डांग के बारे में बहुत सार नदी में लिखी है इन्होंने एक तो नजम का नाम ही डांग है दूसरी बारिश तीसरी टूटे तारे चोथी चूला जलने तक पांचवी डूपते सुरज का खिताब छटी नदी का घर साथवी वका चकचका आठवी रेन बसेरा नवी पहाडी रास्ता और दस पहाडी रास्ता यहां तक कि जो नजम है इन तमाम में डांग का कहीं कहीं सिक्राता है और गजलों के अंदर अशार बे डांग के इशारे मिलते हैं गजल तो जो है इशारों के और कनायों के जबान है तो उसके अंदर उसके इशारे आप देख सकते हैं और इन नजमों के अंदर डांग के बारे में बहुत सारी बाते हम लोग पढ़ सकते हैं साधिक नूर जब नजम लिखते हैं तो दोनों तरह की नजमें उन्होंने लिखी हैं तवील नजम जो बहुत ज्यादा लाइने वाली होती हैं और मुक्तसर नजम जिनमें लाइने कम हो मुख्तसर नजम से ज़्यादा उनको तवील नजम लिखने में ज़्यादा मज़ा आता है तवील नजम है और उसके अंदर बहुत सारी बातें जो इन्होंने सोची होती है जिनको इन्होंने जिया होता है जो बातें सांस के साथ उनके जिस्म में उतरती है और जिसमें से जो बाहर आती है तो उसके साथ जो बाहर निकलती है और पूरे आसपात के जो माहूर के अंदर वातावरण के दोरों चीज़े पिरती है तो माहूर, वातावरण और कवी इन दोनों के साथ में जो एक इसा इश्टा बनता है कि वातावरान जो है वो इनके अंदर भी दाफिल हो रहा है और ये खुद वातावरान के अंदर फेड़ते चले जा रहे हैं इस तरह की बाते जो हैं हमें देखने में बाते हैं मैं यहाँ पर इनके एक छोटी नजम के बारे में खास बात करना चाहता हूँ तेली पठी नामें स्तर्म का तेली पठी यानि के हमने जो कुछ सोचा है उसको सामने वाले तक पहुचा दिया जाए निदाफादने ने एक बार लिखा था में रोया पर्देश में बीगा मा का प्यार में रोया पर्देश में बीगा मा का प्यार बिन चिठना दिल ने दिल से बात की, बिन चिठी, दुख ने दुख से बात की, बिन चिठी बिनता, बिन चिठी और बिनता, कोई वसिला नहीं, कोई वीडियम नहीं, कोई चीज नहीं, और उसके अलावा अगर हम जो सोच रहे हो बात सामने की दिल तक पहुँच जाए, तो एक टेली पस हैं तो हमसी बात हैं गई हम गहां रिखें तो हमको इसा लगता है हम नंदु को फरक हिए लेकिन नंजम कभी परक्खते नहीं जा सकती हमेशा उसकी नई नई परक खुटे किया चीडिया अपने बच्चों के लिए दाना दुनका लेने निकली है चुडिया अपने बच्चों को छोटे मटे केड़े लाकर खिला रही है उसके बच्चें चीची कर रहा हैं जोर-जोर से आवाजें निकाल रहा हो बुला कि जल्दी लेकर हमारे खाना वो जा रही है और चीज़े लेकर आ रही है और इसे में एक कि खाना हमारे खाना है हमारे खाना है और ब क हिकना है यह ज़िए चीज़ी को की लेकर आसरे की बैठी खाना वर ड्में ऐसी मेरे खानी वाशना होई खी ấy कर बूंसária . तो अचानक ऐसा हुआ कि चुडिया वहां से मूँ फेरकर उड़कर चली गई तो बड़े अचीव धंग से एक नजम बनी है और इस नजम के अंदर जब हम सोचते हैं कि ये जो तित्ली है ये क्या है हो सकता हमारी कोई फाहिशात है हो सकता हमारे दिल के अंदर दभी होई को अच्छी दूआ सोच रखी हो कि आने वाले दुनिया में आने वाले वक्त के लिए कोई अच्छी बात हम बता कर शायर बता कर जाने चाहता हो तो ये तमाम बाते जो है वो एक इतली के सिंबल के तो पर चल रही है और सामने चिडिया जो है वो शिकारी है वो तितली है वो शिकार है और वो शिकारी है शिकार और शिकारी का बहुत पुराना नाता है क्योंकि एक के ओपर दुसरा निपता है ये फित्री बात है इसमें कोई गलत बात हो भी नहीं रही है जो खुदा ने बनाए दुनिया उस इस तरह से रीत रिवाज के तरीके से लोग जी रहें और एक शिकारी दूसरे शिकार करता रहता है तो वह यहाँ पर भी होने वाला है और वही हो भी रहा है लेकिन जब यह देखते हैं तब पता चलता है कि हमारे आसपास की दुनिया है कई बार वो शिकार शिकारी बनती है और हमारी जो सोच होती है उस सोच को जह हो शिकार कर लेते हैं हम जो सोचते हैं बड़ी अच्छे-ची बाते हम सोचते हैं लेकिन हमारे आसपास में इस तरह के शिकारे मुझूद होते हैं कि जो हमारी बात अगर जरासी भी बाहर निकारती है उसको चक लेते हैं और उसको तो ये नजम को जो है दिखकर हम लोगों तक पहुँचाई है नहीं ये तो बहुत ही ये सवाल हमेशा पूशे जाते रहते हैं कि लेकिन जो गालिब ने कहा है कि आते हैं गैब से ये मतलमी ख्याल में मुझको सरीर खामा नवाए सरोश है हम किसी लमहे को किसी कशन को कभी जी लेते हैं लेकिन जो उस पर कलम उठाते हैं तो दस बरस गुज़र जाते हैं बीस बरस गुज़र जाते हैं तो ये सारे मेरी जो डांग की राजुश भाई जो इन्होंने जैसा है के नाम गिनवाए बहुत ज्यादा नहीं है पूरी किताब में 15 जितनी चीज़ां ऐसी हैं कि जो डांग के बैक्ट्रॉप में हैं लेकिन मैंने इसको फिर भी डांग के जंगलों की कविता इस तरह से यहां पर लिखा गया है यह बिल्कुल सही है क्योंकि हम बहुत कुछ लिख रहे हैं कालेज के जमाने से लिख रहा था लेकिन जब मैं डांग गया और वहां की तनहाई में देखा और मैंने अपने आपको रिविजिट किया तो बहुत कुछ जो लिखा हुआ था उसके ताले डांग में मिले और उसकी चाबियां वहां पड़ी थी और उन तमाम चीज़ों को मैंने महार ही राइट की तो इसलिए मेरा उससे पहले का लिखा हुआ और वहां का लिखा हुआ उन सबकों में डांग की तनहाईयों के नाम इसलिए करता हूँ कि जब इनसान जिस तरह से गालिब कहते हैं तो जब सन्नाटा होता है जिसमें वो अकेला होता है और जब वो अकेला होता है तभी वो उसके साथ होता है तो जब हम अपने साथ होते हैं तब हम चिडिया के साथ जब हमने जो क्षण गुजारे हैं या उस तित्ली के साथ जो हमने एक लमहा गुजारा है वो उजागर होके और हमारे जहन पर हतोड़े मारता है और हमसे कहता है कि लिख वो चुड़िया कहती है कि लिख और वो तितली कहती है कि लिख और वो देव कहता है वो भी कहता है कि लिख तो ये सारे दरख ये सारे जंगल आप वो ऐसे वक्त में आके पकड़ते हैं, कि जब आप अखेले हो आप वाद करें यह मैं एवो छे के अपने कहा दस वर्ष जुनू, वीस वर्ष जुना, कहीं कहीं जुना जुना संस्कारों अंदर पड़े लाजें, तो एक बहुत सरस वाद चे के हिल गई साधिक तुमारी अब जड़ें, जीवन ने किवा प्रसंबों बने आजें, जो प्रसंबों जो अंदर मुलमा थी, आव यक्ति एक अधभूत शेर आपेजे, नदी का घर्मा, अब के जो मैं बिखरा, तो सिमट ही नहीं पाया, अब के जो मैं बिखरा, तो सिमट ही नहीं पाया, एहसास कहां, फिक्र कहां, रूह कहां है, संजे भई, आएक शेर उपर इटली में दी अधुच शेर शेर, अन्याश शेर, ये शेर जितना मैंने कहा हुआँ से केई गुना, ज्यादा मौकों पर राजेश, व्यास, मिस्कीन, मैं कहा हुआ, मैं एक बात, एक मौका, मैं यहां पर याद दिलाना चाहता हूँ, और इसके बात, मैं आप सब के सामने आप साक्षियें कवा हैं, जैसा कि खालिब ने मौमिन से कहा था, खालिब तो बहुत बड़े थे, हम तो बहुत जर्रा भी नहीं है, तेकिन मैं इतना कहूँगा, कि आपकी साक्षी में अब ये शेर, राजेश व्यास, मिस्कीन का है, मेरा नहीं है, अब के जो मैं बिखरा हाँ, अब के जो मैं बिखरा तो सिमट ही नहीं पाया, मैं कहो ने गजलना बे मिस्रा नी अंदर नी जे स्पेस चे नहीं, आपने ये मूर जे गटना बनी जे जे मूर वाद चे नहीं तरफ इशारो करें जो, आशब्दों तो काम करता था नदी, आशब्दों कहीं जे वानी वाद चे न laps बिखरा जे अब के जो मैं बिखरा जो अबके हवे एंड, नाव एनी वाद चे अत्यार सुधी विखरा हो तो घड़ी वारी वतिठरा तो सिमट ही नहीं पाया, अत्यार सुधी भिखरा हो तो बेगव तहीँ आः शक्तों था ही पहली वारRIS आःउ था, कि वह आखाद है और एहसास कहां फिक्र कहां रूह कहां है एहसास अपने अनुभुतिनी वाद करिया जो अनुभ वे शरीर नस तरह था है एहसास कहां फिक्र फिक्र चिंता मन्नी भूमिक आए था है रूह कहां है आत्मा अब जो में विखरा तो सिम्मत ही नहीं पाया एहसास कहां फिक्र कहां रूह कहां है मरू शरीर कहां अचिया अचिया टुर्ण इकिंतार भी खहाँ तहुम्हाग जो में विखरा। किनारे मेरी बाहें और पानी हो बदन तेरा किसी नदी के तट पर बैच कर यह सोचता हूं किनारे गया एकला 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 एमने आ नदी ने क्या क्या निखिश है अनरे मिल्कि नदी का घर ने शोधा है अपड़े वारंबार पालपंची वा निभन्दो लख यहां जंधर तीहरी हरी आडी भेल अशांता है अधारा देखा नदीनु घरजद्वानी भात न या नदीना घर साथे हैं जो डायली गजलों जो या एवी साथे मने एक बै वात केवी लागी करता है वरना वो चुप रहता है वरना वो चुप रहता है ने फूलों में खिलता है रोज जर्ना बनकर बहता है लब उसके चुप रहते हैं चहरा बोलता रहता है अना आज चहरा रहता है वहीं चुप के अन्रम सादीक भी आपड़ लेकर सलों समझा रहता है यह शेर जो अपके जो मैं बिखरा उसे मढ़ी नहीं पाया आए मुझे एक वाक्या य लेकिन मैं जो अधबूर में था राजरेश भाई का फोन आया कि मैं बहुत सारे लोगों के बीच माइक्रोफोन पर इस वक्त बोलने की तैयारी कर रहा हूं अपना प्रवचन की लेकिन मैं यह आपके मैं इस शेर से यह शुरुआत करना चाहता हूं और माइक्रोफोन ओडियन्स का चालूए और फोन पर बात कर रहे हैं और यह शेर उन्होंने पढ़ा कि आपके जो मैं बिखरा तो से मटी नहीं पाया अहसास कहां फिक्र कहां रूह कहां है साधी भाई आप कहीं भी बैठे हों आप इस वक्त हमारे ओडियन्स में हमारे जाए है तो जिन्दगी के इस बिखराव की बात इन्होंने अपने उस प्रोश्चन में कही होगी इसलिए इस शेर ने मुझे इन्होंने जितनी इज़त दी है इस शेर ने इस शेर के जरीए में इनका बहुत आभारी हूं लेकिन यह घजल मैं पहली मरतबा शायद आपके स बहुत शोर आया है और आखों की चमक में भी कोई चीज नहा है और कोहरे के धुंदलकों से हर एक याद के पीछे बेहती हुई नदी की लहर अब भी जमा है अब मुठी में चुपा लेता है मुठी में चुपाए हुए बैठा है कोई शे कोई वस्तू किसमत है मुहबबत है हवा है के धुआ है एक डिम्धुकिंद शुपाई हुँए बैठाये कुई शै किता और से किर रंगों की धनक भूदक भीर रंगों की धनक लोगं थो दिन पर पहले फिर डूंड़ते बिरते हैं फलक है तो कहा है रखों की धनक लोग बना लेते हैं पहले अब फिर डूंड़ते बिरते हैं फलक है तो कहा है और हाथों के जकोलों से हिला देता हूं वरना इस जील की आवाज है कोई ना जुबा है और अब के जो मैं बिखरा तो समठ ही नहीं पाया एहसास कहां, फिक्र कहां, रुख कहां। इसका उर्दू से हिंदी में तर्जून हुआ, या स्क्रिप्ट पहले जी तो आप मुखातिम इतना अच्छा बोले कि दिल्खुश हो गया। या से किया है, जिसमें बहुत मुश्किल हुई कि एक तरह उर्दू है और उसके बिल्कुल सामने मिरे रिमेज में हिंदी है। और उसके प्रनांसियेशन देवनागरी में उसी तरह से जितने उर्दू में हैं। और देवनागरी लिपी के नीचे मेंने उसके अर्च दिये हैं। ताके पढ़ने वालों को आसानी हो तो यस के सवाल। उसके अलावा हमारे पास शायद वक्त वाकि बहुत कम है और सब कुछ वक्त से चल रहा है। इंशाला आपने जो नदी की बरत नदी के घर की और से रखी है इस किराल में हमने पड़ी है। मैं ये पूछना चाहता हूँ अखिए आपके जो शायदाना जो अंदाज है वो कितने साल हमारे लिए नदी की तरह लंबा हो सकता है। अल्ला चाहे और आपके दुआएं जब तक लगती रहें तक तक है। हाँ आई थिंग अब हमारे पास आखरी दस मिनिट हैं तो उस दस मिनिट में अगर हम ये चर्चा को रशीद सापिश के रहे हैं। जो डांग की बहुत सारी बात हो रही है तो डांग नजम पर कुछ बात करें। और एक हजम सुनकर आरमेज राजिश भाई से कहूँगा है कि वो डांग की बात हम बार बार कर रहे हैं और वो इसलिए कर रहे हैं कि हमारे गुजराद जसुवा है उसका बहुत अच्छा जिला जो है डांग है और खास तोर पर बारिश के बात अगर आदमी वहां जाता है तो उसको इसा महसूस होता है कि वो जन्द में चला आया है तो वहां पर जो अलग अलग मुक्तलिफ किसम के जरखते हैं उनके मुक्तलिफ किसम के तने होते हैं उसके मुक्तलिफ किसम के पत्ते होते हैं उन बातों को इन्हों ने देखा है उसके अंदर से जब चलते हैं उस कि इतनी अच्छी जगह पर उन्होंने मुझे बुलाया था और यह जो चीजे में बताना चारा हो तमाम चीजें उन्होंने मुझे ले जाकर बताई असनल में जमाने में लोग क्या समझते हैं कि किसी गवर्मेंट के कर्मचारी को अगर परेशान करना हो तो उसके डांग दिल और उनके साथ रहकर वो तमाम बाते जो इन्होंने तनहाई में देखी थी वह हमको ले जाकर उस जगह पर बताते थे और हम उन तमाम चीजों को देखते भी रहें लेकिन कुद्रत में उनको जो हिस्तास दिल दिया और हिस्तास दिल के साथ साथ जो इनकी शायराना सूज औ और बूज है वो शायरान सूजबूज की वजासे उन चीजों को उन्होंने अपने तरीके से लिखते भी चले गए इनका लिखने का अंदाज है मैं समझता हूं बहुत ही अलग किसम का अंदाज है क्योंकि इनकी शायरी के अंदर जो है मनजर निगारी बहुत दबदस्त आती और मनजर निगारी जो है वो डांग के जंगलों ज्यादा उभरती है मनजर निगारी इसी चीज़ है कि अलफास हमारे सामने के सब पेकर खड़ा कर देते हैं जो तस्विर नहीं कर पाते हैं लोग केते हैं कि हजार अलफास जो केते हैं वो एक तस्विर बता देते हैं लेक कभी माती दोर पर यानि पदार जिसको बोलते हैं हम उसको पार्थिव इस तरह से हमने कभी नहीं देखा एसी तमाम चीज़ें हमको दिखाई देने लगती है तो उस डांग के बारे में और उसके जो इनकी जो बेश्ट क्रेशन मुझे लगती है उसके बारे में मैं ये किताब का जब इजरा हुआ विमोचन हुआ तो उन्होंने भी किताब खुद लेकर पढ़ी होगी और मुझे एक दिन आके कहा के साथ इस किताब की कुछ नजमें पढ़ने के बाद हमने ये तै किया है कि हम सब मिलकर डांग जाएंगे और शायद ये एक और बड़ा जो बेठा हुआ जो डांग अभी देखा नहीं है लेकिन सपने में डांग आता है इनके और अब ये लोग मुझे से अभी कह रहे थे कि हमने जनवरी में शायद प्रोग्राम बनाया है दाने का तो ये नजमे उन्हें डांग ले जाएंगी मुझे खुशी है आपके साथ शेयर करते हुए सेकड़ों मील फेले इसका शिर्शक है डांग सेकड़ों मील फेले हरे भरे टीले फिर पहाडी सिलसिले सहयादरी की गोद से नीचे उदर कर वादियों में गुम पहाडी सिलसिले सागवानों से भरे मास के जंगल सजीले आसमा के परकतरते सबस मंजर तुंद तेज हवाओं के समंदर उदी पीली लाल नारंजी शामे नदियों के साफ पानी से धुले उजले सवेरे मौसमों के साल भर डेरे अधर परबत अधर तीले और तीलों की ढलानों पर परबतों की चोटियों पर वादियों के दामनों में नदियों के मौड पर साल हा साल से बस्ते हुए डांगी कबीले साल हा साल से बस्ते हुए डांगी कबीले अपने आबाई पुरवच पुरवजों से अपने आबाई इलाकों में बड़े खुश चैन की बंसी बजाते अपने गलों को चराते दूद की नदी बहाते नागली की छोटी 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 फसलें क्या वहाँ का अनाज है नागली नागली की छोटी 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 फसलें बोते काटते खाते नाचते गाते कबीले ना इनके खाब कोई ना तरकी की कोई खौईश नहीं तैजीब के बनने बिगड़ने का कोई ख़द्शा क्या बाद गतारों में घड़े रहकर सुबह को शाम करने का ना मनसुबा ना मीलों कारखानों का धुआ ना हरतानों का समा ना बंदूकों की धाएं ना मासुम चिखें ना बेवज़ा आहें बड़ी पुरसुकु हैं यहां की हवाएं बड़ी पुरसुख षप्रूह क्या बाद बाद बाकि यह यह और एसा बहुत कुछ डांक इत्ना खुबसूरत यहां के लोग इतने खुबसूरत इतने भले हम जिने आदि बासी कहते हैं उनसे बहुत कुछ सेखाजा सकता है बहुत एक नस्दुख मैंने जो लिखी हूँ जबर्दस बारिश है उसका आधा शरीर तो आधे शरीर को ढखने के भी कपड़ नहीं है वर एक छोटा सा प्लास्टिक का टुकड़ा उसके पास है और उस छोटे से प्लास्टिक के टुकड़े से वो अपने आपको बचाने के बचाए वो उस लकड़ी के गठर को बचाने की कोशिश कर रही है कि वो भीग न जाए क्यूंकि वो लेकर जब बारिश का बारिश शायद रुके और वो लेकर जब घर जाएगी तब उसकी माँ चुला बनाएगी चुला जलाएगी और तब खाना पकाएगी तो इस तरह से जी कर नजाने की इस तरह से ये डांग और ये डांग के लोग और ये डांग के लड़की और ये डांग के दरख इन किताब बहुत खुशी है कि आज आप लोगों के साथ इस किताब को शेयर करने का जो मौका मिला है और बहुत बड़ी खुशी इस बात की है कि जिन्हों खुद डांग को जिया और राजेश व्यास मिस्कीन जैसे कैलिबर के शाइर उन्हों ने मेरे ये अशार के अंदर उतरने की कोशिश की ये थारी बाते इस शायर को और भी बड़ा बना देती है मैं चाहूंगा कि राजेश व्यास मिस्कीन अपनी बात से इसको मुकमल करें आज की सब्ट हो एमनों एक शेयर चेया आज गजल माज के मेरे अशार में पढ़लो यारो तुमने तनहाई में जो सोचा होगा मेरे अशार में पढ़लो राग़ो ये एक नी अने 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 नी ने अने अने वात करें जेने ये आक शोलू मा मने मली मने लागे छे के एक बहु सब्सक्राइब डिस्कुवरी चैनल वाड़ाएगी परम दिल से करू कि मानस पाले जंगल नी बाहर निकड़ी दिलो पड़ मानस माती जंगल अजू बाहर नदी निकड़ी निकड़ी अने अने त्यारे अपने एमनों जेक मने शेर कहीने वात आईया पूरी करवानू मन दिलू वह अधूत री ते हमने कयो चैनल न लोँच है तो भी सादीक नूर है क्या वो भी चादिक नूर सा था हाल एटले क्यारेक वालमा आप यक्तिने स्वामी सत्य प्रकाश तेचिए तेच्टले सत्या अने नूर इंटले प्रकाश पूश्वानी बास्वामा को ने तो स्वामी सत्यवर्टाश पुल आदी एक मजा जे के जेक जारे जारे अमने कवे उचे त्यारे पुद्रतना सत्यों ने आपने मुटी तक आपी इतला माटे मने आनन्द छे ने मिस्ते हैं एक आखिर में बात यह करना चाहिए बहुत थक गए हैं कि मैं बहुत आलसू आदमे हूँ काहिल हूँ और बहुत दिनों से ये शेर और ये खजलें अपने बिस्तर पर लेकर सो जाता है और तुशार शुक्लो और ये यासर और इन लोगों ने पीछे पड़कर से कहा कि अब तो ये करना ही होगा और तब जाकी होगा और ये जो कुछ सामने आए और ये सर्प्राइज मुझे यहां पर जेलेफ ने दिया है कि मुझे कहा गया कि आपका ये जो प्रोग्राम है वो अपने यासर जो हैं उससों आपको इंट्रब्यूस करेंगे तो मुझे बड़ा आजीब ही लगा हमसे और यह आप तक जाएगी नौजवानों तक जाएगी और मैं बहुत बहुत शुक्र बजार हूँ है और हम शुक्र बजार है इस वंडर्फुल आउडियंस के तेक है राजिश मैसाब के उन्होंने यहां बैठे बैठे इस सर्दी के मौसम में ठीक हमको जो डान की आप से और इस शाहिरी से इसको पढ़कर इन मेरे कुछ दोस्तों की करा हम सब्सक्राइब करें है तरू याद करें है थैंक्यू सो मच थैंक्यू बेरी मच्छ थैंक्यू बेरी मच्छ